इसे समय का तकाजा कहें या फिर वक्त का फेर कि सूबे की गहलोज सरकार की मुश्किलें कम होने का नाम ही नहीं लेती और मुश्किलों में दोगनी पेचीदगी तो उस वक्त आ जाती है जब गहलोज सरकार को पालेट ही कट घरे में खड़ा कर देते हैं दरसल राजस्थान के नागाउर में दलित उत्पीडन का मामला अब राश्ट्री फलक्त में चिंतन का विशय बन चुका है और पूरे मामले पर दोगनी गंभीरता उस वक्त आ गई जब आला कमान के माथे पर घटना क्रम को लेकर चिंता की लकीरे खिच गई अब गंभीर आला कमान हुए तो लाजमी है सियासी हलचलों का बढ़ जाना लिहाजा सूबे के छोटे सरकार भी फुल एक्सन मूड में आ गए और नागाउर घटना को लेकर अपनी ही सरकार को कट घरे में खड़ा करते हुए ग्रह मंत्री को जवाद दे ही तै करने की हिदायत दे डाली और बड़ी बात ये है कि राजस्थान में ग्रह मंत्री का पद भी सूबे के निजाम यानि सियम गहलोत के पास है साथ ही पालेट पुरे घटना क्रम पर इतना सक्री हुए कि फॉरन पूरे मामले पर तीन सदस्थी कमेटी बना कर नागौर भेज रहे हैं कुल मिलाकर मामला सिर्फ दली तुद्पीडन तक का नहीं रहा बलकि अब मामला दिल्ली दरवार तक दस तक दे चुका है खेर वही दूसरा पक्ष ये भी है कि सूबे के निजाम बार बार इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि दोशियों को कताई नहीं बक्स जाएगा